आज की वीडियो में हम एक PC बिल्ड करने वाले हैं 40-45,000 के आज पास का नाओ यह 40-45,000 डिपेंड करता है कि आप इसमें से configuration के साथ जाओगे मैं यहाँ पे 2-3 alternatives भी बताओँगा तो आप अपने हिसाब से जो आपको सही लगता है आपके use case के हिसाब से कि आप क्या use करोगे उस हिसाब से जो है वो अपने लिए choose कर सकते हो नाओ यह PC build majority मैं उन लोगों को target करके बता रहा हूँ आपको जो लोग एक बार PC build कर लिया उसके बाद छेंड नहीं वाले 2-3 साल के लिए बिल्ड करा खताम सिर्फ gaming के लिए PC build कर रहे हो और streaming के लिए कर रहे हो लेकिन आप upgrade नहीं करने वाले जल्द से जल्द आपको जो है वो एक बार बिल्ड कर लिया खताम जो लोग upgrade करेंगे उनके लिए भी मैं इसमें alternatives बताऊंगा लेकिन उनका थोड़ा सा उपर जाएगा budget again क्योंकि तुम upgrade path देख रहे हो तो थोड़ा सा एक्स्टा spend करना पड़ेगा hardware components में now यहाँ पे यह एक virtual build है मैं आपको components suggest रहूंगा now उसके भी reasons है because quarantine time है यह lockdown time है मैं आपको actually physical build करके इसलिए नहीं दिखा सकता क्योंकि इन में से कई components जो है वो मुझे लेने पड़ेंगे मतलब या तो मुझे brand से लेने पड़ेंगे या खुद भाय करने पड़ेंगे और उसके लिए जो है वो again time लगएगा क्योंकि lockdown में delivery में जो है वो time लग रहा है now इससे पहले कि मैं आपको components और बाखी सब चीज़े बताऊ सारे components के link description में दिये रहेंगे so description में दिये गए links जो है वो शॉपिंग कर सकते हो या फिर आपको यह build नहीं करना है कोई और build करना है, कुछ और components लेने है कुछ और सामान लेना है, mouse, keyboard, पतानिया और क्या क्या लेना होगा description में दिये गए Amazon के link से जो हब आप shopping कर सकते हैं उसे channel को support मिलेगा अभी के लिए ये जो हैं prices fluctuate हो सकती है prices बढ़ रही है 3,000 रुपे में मिलने वाली hard drive आपको अब 3,100 की मिल रही है prices बढ़ रहे है Corona की वज़े से, COVID-19 की वज़े से तो अगर आप इस वीडियो को future में देखते हो तो please future की pricing को अभी जो मैं current pricing मना रहा हूं उससे compare मत करना description में दिये गा है Amazon के link से कुछ भी shopping करो उससे चनको support मिलेगा तो यह मैं आपको एक virtual build बताने वाला हूं यहाँ पर CPU जो है हम use करने वाले Ryzen 3 3300X नया CPU है हाँ I know यह जो है वो एक 4 core 830 का CPU है लेकिन 4 core होने की वज़े से इसके अंदर जो है वो तुम्हें prices ज्यादा मिली है जो कि एक 25,000 का CPU है सिर्फ 11,000 में ठीक है तो यह CPU मैं बोलता हूं लेना वर्टिट है हाँ आप लो राइजन 3 33100 की तरफ भी जा सकते हो बट मैं बोलूँगा भाई प्लीज प्लीज एक पल के लिए SSD मत बाय करो लेकिन 3300X के तरफ जाओ क्योंकि अगेन इसके अंदर जो तुम्हारे कोर्स हैं वो सेम CCX के अंदर है तो तुम्हें जो है वो कोर्स के बीच में कम्यूनिकेशन में वो latency देखने को नहीं मिलती है तुम्हें वो latency penalty नहीं पड़ती है तुम्हें गेमिंग में यह तुम्हारा Ryzen 5 1600 को ये beat करता है तुम्हारा Ryzen 5 3500 को ये beat करता है तुम्हारा Ryzen 5 even 2600 को भी ये beat करता है games में तो मैं i7 7700 की ये वाली performance है उससे भी ज़्यादा अच्छे performance देखने को मिल रहे है अगर मैं multi-tasking के बात करूँ तो तो हाँ अगर तुमको कुछ video editing के लिए PC build करना है then मैं बोल सकता हूँ कि हाँ आप 2600 के साथ जा सकते हो इस price पे या फिर maybe 1600 के साथ but again मैंने जैसा कहा कि इस build का main focus है gaming and upgrade नहीं है एक बार ले लिया तो बस ले लिया तो again मैं बोलूगा 3300X के तरफ जाओ low latency communication between course आपको बहतरीन gaming performance मिनने वाली है मज़ा आ जाएगा i5-9400F को ये बीट करता है ना वो market में आगे नेका और CPU आने वाला है जिसका की नाम है i3-10100F या फिर i5-9400F की जोगा पाएगा 10400 ठीक है तो ये i5 आने वाले है but इनके साथ problem क्या है इनके साथ first problem ये है कि इनका motherboard available नहीं है हाँ Z490 motherboards available है but क्या तुम एक i5-10100F को जो है या फिर 10100 को क्या है एक Z series के motherboard पे एर करो गे 12-13000 के motherboard में या फिर तुम एक i5-10400 को एक 12-13-14-15000 के motherboard पे एर करो कि Z series के motherboard में एक overclocking support वाले motherboard में जिसमें CPU तुमने ऐसा ले रहे जो overclock की नहीं होता है तो वो जो H410 और जो तुम्हारे B460 series के जो भी motherboards है वो अभी तक नहीं आए तो 10th generation के जो budget CPUs है उनको लेने का sense नहीं बनता है अगर आप PC build कर रहे हैं तो 3300X is your way to go processor चीक है यही तुम्हारा process of choice होना चाहिए now अब motherboard पर आते हैं motherboard में जो है वो again जैसे कि मैंने कहा कि अगर आप PC build अपग्रेड वाला चाहते हैं जिसके अंतर अपग्रेड हो आप CPU अपग्रेड मारोगा आप मेभी RAM अपग्रेड मारो B450 के तरफ जा सकते हो लेकिन again build उससे जो है वो महंगा हो जाएगा मैं recommend नहीं करता आपको कि आप जो है वो B450 ही लो मैं बोलूँगा अगर आप छेड़ने नहीं वाले system को बिल्कुल भी नहीं छेड़ने वाले या फिर बहुत लंबा अपड़ेड पात सोच के चल रहे हूँ कि मैं तो Ryzen 4000 में भी जाऊंगा मैं तो अगले generation के नई CPUs भी लूँगा अभी जो refresh आ रहे हैं तुमारे वो भी लूँगा तो आपको सब कुछ चाहिए then मैं बोलूँगा कि फिर wait कर लो B450 का अगेन आपको खुछ चूज करना आपको क्या लेने है अगर आप ग्रेड नहीं करने वाले एक वाल ले लिया खतम then A320 लो more than enough है A320 के इस motherboard हो जो मैं आपको यह बता रहा हूँ इसके अंदर दो RAM slot है कई लोगों के लिए वो भी disadvantage है अगेन मैं आपको दो 8GB की RAM stick सजेस्ट करने वाला हूँ दो 8GB की RAM stick आप इसमें लगाओगे 16GB more than enough लेकिन अगर आपको चार RAM slot वाला चाहिए तो आपको चार RAM slot वाला A320 पे मिल जागा थोड़ा से महंगा होगा बट अगेन आप उसकी तरफ जा सकते हो आप 3000MHz की मैं आपके रैम से इस्टर वाला हूँ कोरसेर की वेंजेंस 3000MHz की बेहतरी RAM strings है आप इनको overclock करो 3600 में भी किसमाद अच्छे रही थे 37-33MHz पे overclock करो RAM को RAM overclock हुई आपके definitely performance और boost होने वाली है RAM overclocking easy होती है आपको कोई अलग से आपको RAM overclocking जिसे आप CPU overclock करते हो तो आपको aftermarket cooler लेना पड़ता है सरदर्दी होती है नहीं RAM में आपको वो सब नहीं करना RAM बहुत simple चीज है कोई फाल तो heat नहीं निकालने माली है RAM तो easy चीज है इसलिए मैं E320 यहाँ पे recommend कर रहा हूँ stock cooler के साथ मिलता है अच्छी चीज है बात करते हैं storage की तो मैं सिर्फ यहाँ पे 1TB की hard drive recommend कर रहा हूँ because 120GB की SSD recommend करूँगा तो 120GB की SSD मैं आप Windows डालोगे उसके बाद क्या डालोगे Windows के लाबा कुछ ने डालोगे आपको एप्लिकेशन यूज करते हो उसकी cash यह फिर बाकी जो Windows updates होते है उससे 120GB की SSD जो है वो 6 महीने में भढ़ जाएगी यह मैं लिख कर देता हूँ इसलिए 120GB की SSD recommend नहीं करता 240GB की ठीक है लेकिन 240GB की SSD के आजकर prices बढ़े हुए है वो भी जो हो आपको 3000 तक क्यास पास की पढ़ेगी मेरे हिसाब जो सेंसिबल चोईस यह है कि hard drive लो SSD बाद में ले लेना लेकिन आपके अंगर कुछ कीड़े दौर रहे हैं आपको 10 सेकेंड रोकानी जा रहा है आपको लेना है SSD ले लो किसने रोका है ग्राफिक्स काड़ यहां पर बहुत इंटरेस्टिंग चोईस है ग्राफिक काड़ मैं जहां पर रिकमेंड कर रहा हूँ 1650 शूपर चीपेस्ट आप Zotac का ले सकते हो आप Inno 3D का ले सकते हो दोनों आपको मिल जाएंगे 13500 के आसपास के इसली बेस्ट चॉइस आप जो है वो 1080p high to ultra settings depending on the game इसली 60 plus FPS में gaming कर पाओगे and CPU मैंने आपको इतना अच्छा बताए कि अगर आप इसमें future में 2060 भी लगाते हो RTX 2060 आपको बॉटन लेकिंग देखने को नहीं मिलने वाली so again आपको CPU को अपग्रेड करने की जरुवत पड़े उससे पहले आपको GPU अपग्रेड करना पड़ेगा अगर आप 2080 Ti लेने वाले हो then आपको CPU अपग्रेड करने की जरुवत है लेकिन आप 1650 Super आपने अभी मैं recommend कर रहा हूं इसके बाद अगर आप 2060 भी लेते हो यह 1660 Ti 1660 Super लेते हो कोई issue नहीं आने वाला यह CPU easily उसको run करा देगा 2060 more than enough है easily चला देगा 2060 यह CPU जो काफी amazing interesting CPU है हाँ I know price जादा है I know price जादा है but again worth it है and क्योंकि मैं आपको 1650 Super recommend कर रहा हूं इसके अंदर आपको मिलता है देखने को Turing Encoder NVIDIA की तरफ से and यह जो Turing Encoder है यह Turing Encoder जो है वो आपको बढ़िया सी live streaming भी करा देगा so अगर आप live streaming करने वाले हो इस PC build में then live streaming भी possible है GPU encoding पे 1650 normal वाला मत लेना 1650 Super लेना उसके अंदर Turing Encoder देखने को मिलेगा so and यह जो है आपको वीडियो एडिटिंग में भी जो है वो आपको GPU Acceleration प्रोवाइड करेगा so आप वीडियो एडिटिंग कर रहे हो आप PC बिल्ड कर रहे हो gaming के लिए या फिर आप streaming के लिए PC बिल्ड कर रहे हो यह PC आपको वो करवा देगा कोई issue नहीं आने वाला again मैंने बोला अगर आपको overclock कर मैं CPU को आपको जो है वो और future upgrades पात चाहिए आप बार बार CPU बदलने वाले हो upgrade करने वाले हो थोड़ा पैसा लगाओ उस point पे B450 जो है वो जादा sense बनाता है या फिर B550 आप समझ गए होंगे आपके इस category में fall करते हो और आपको किस choice के साथ जाना है now power इन सबको देने के लिए हम use करने वाल है Corsair की VS450 power supply more than enough है E1 2060 भी लगाओगे न इस system में VS450 उसको easily power देदेगी yes VS450 इसके capable है कि अगर आप 2060 लगाते हो इस system में तो 2060 को भी power देदेगा so I don't think कि आपको इस से जाधा horsepower की ज़रूरत है एक 1080p पे gaming खेलने के लिए Corsair 50 super more than enough है 2-3 साल बाद अगर आप upgrade करते हो आप 2060 लगा लो 2060 जो है वो अभी तो 2K में भी gaming करा देगा लेकिन आप उस future में 1080p 144Hz के अगर आपको for example gaming करने है या फिर future game ज़्यादा demanding मन जाते हैं तो maybe 1080p 75Hz या फिर 1080p ultra 7060Hz पे तो easily 2060 करा देगा easily and last में cabinet की तो cabinet में मैं आपको recommend करूँगा आप anti-sports की ice 511 MT या फिर इनकी ice 200 TG इन दोन में सी किसी एक cabinet के साथ जाए है बिकास ये cabinets के अंदर pre-included fans देखने को मिलते हैं आपको जो अलग से कुछ fan wear नहीं लगाने पड़ेंगे अलग से कुछ होने करने पड़ेंगे cheap cabinet है, easy है आप लगा सकते हो इन cabinets को इन दी साथ pair कर सकते हो बहुत बढ़िया choice बनने वाली है बहुत बढ़ी है पीसिबल नहीं अगर आपको डिपेंडिंग की क्या component की प्राइस चल रहे है आपको ये easily 41-45,000 के बीच में easily ये पीसिबल बन जाएगा आपका 41-45,000 के अंदर ये बन जाएगा depending के आप कौन से components के choice लेते हैं आप B450 लेते हैं देन अगेन प्राइस बढ़ जाएगा आप इसके अंदर जो है वो additional कोई RAM लेते हैं आप इसके अंदर SSD एड़ करते हैं देन उसकी प्राइस बढ़ जाएगे लेकिन अगर मैं एक base configuration बना के चलू A320 में रपोर 3300X 8GB के normal core server के RAM या फिर अगर आप और सस्ती RAM लेना चाहते हैं आप वो भी ले सकते हैं और नॉर्मल एक ICE 200TG और यह सब cabinet अगर आप base में लागे चलो तो आपको easily जो है वो यह under easily जो है यह आपको 45,000 से कम में बन जाएगा easily and यह हर चीज कराने के capable है all-rounder PC and new hardware based PC है, सोच के चलो तुमको पुरानी generation के Ryzen 5 से जादा 6 FPS देखने को मिल रहे हैं, तो मेरे पास जैसी hardware available को है, मैं इसका जो होगा actual build भी डालूँगा चैनल पर, उसकी tension मत लेना B550 हैंगे, उनका भी review देखने को में लेका, तो आप वो सब देखना चाहते हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो लाइक कर लो वीडियो को और शेयर करो दोस्तों के साथ क्या पता उनको भी build करने हो, एंड धन्या दोबै, टेक करे गाईज ना एक और चीज़